इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने जा रही हूँ irregular periods यानी अनियमित माहवारी के बारे में। इसकी क्या वजह हो सकती है और इसका क्या ट्रीटमेंट है। तो अनियमित माहवारी की बहुत सारी वजह हो सकती है। सबसे पहले तो जब एक बच्ची की माहवारी शुरू होती है, जो कि 11 से 13 साल की उम्र में होती है, उस समय उस बच्ची के पीरियड्स 2 से 3 वर्ष तक इरेगुलर हो सकते हैं, क्योंकि जो एक्सिस होता है वो इमेच्योर होता है ब्रेन का और वो धीरे धीरे मैच्योर होने के बाद साइकिल्स रेगुलर हो जाती हैं। जब एक महिला की उम्र मीनोपॉज की एज तक पहुंच जाती है, यानी पीरियड्स बंद होने वाले होते हैं, तब भी साइकिल्स इरेगुलर हो जाती हैं। और इसके और भी अन्य कारण हो सकते हैं। क्या-क्या हो सकता है? कोई मेडिकल डिसऑर्डर, कोई हार्मोनल प्रॉब्लम जैसे कि थायराइड की प्रॉब्लम या प्रोलैक्टिन का ज़्यादा होना शरीर में, या पीसीओएस यानी पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम। ये आजकल बहुत महिलाओं में देखने को मिल रहा है क्योंकि हमारी लाइफस्टाइल और जीने का तरीका बदला जा रहा है। तो इसमें क्या होता है, इसमें भी पीसीओएस में भी माहवारी खुद से नहीं आती है और हमको ओवुलेशन इंडक्शन करना पड़ता है। तो ये जो इरेगुलर मेंसेस हैं, जो अनियमित माहवारी है, ये आपकी Fertility को अफेक्ट करती है। क्यों अफेक्ट करती है? क्योंकि अगर इसमें ओवुलेशन नहीं हो रहा है और आपको हर महीने गोलियों से पीरियड्स लाना पड़ता है, यानी प्रोजेस्ट्रॉन लेके पीरियड्स लाना पड़ता है, तो आपको Infertility Specialist के पास जाके अपना जांच और अपना इलाज ज़रूर करवाना चाहिए। हमारे पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं ऐसे में ट्रीटमेंट के लिए। सबसे पहला ऑप्शन है ओवुलेशन इंडक्शन का। ओवुलेशन इंडक्शन में हम आपको दवाइयों या इंजेक्शन द्वारा आपके एग को बना के उसको रिलीज़ करवाते हैं और आपको हम सेफ़ या सबसे अच्छा टाइम बताते हैं कॉन्टैक्ट का, जब आपकी प्रेगनेंसी होने के सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं। इस केसेस में हम आईयूआई भी कर सकते हैं अगर इंडिकेटेड है तो। तो इरेगुलर मेंसेस में भी आप प्रेगनेंसी को हासिल कर सकते हैं, अपनी संतान अपने खुद के गैमेट से प्राप्त कर सकते हैं और आपको ज़रूरत है प्रॉपर Infertility Specialist के पास जाके कंसल्ट करने की। Thank you.